नमस्कार, स्वागत है Science Zone Coaching Center में। आज हम पढ़ेंगे class 10th का भौतिक विज्ञान फिजिक्स का अध्याय तेरह, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का तीस vvi objective question देखेंगे, जो हर वर्ष बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, किसी एसी जनित्र तथा डीसी जनित्र में एक मूलभूत अंतर है। तो एसी जनित्र तथा डीसी जनित्र में एक मूलभूत अंतर बताना है। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा। एसी जनित्र में सर्पी वलय होते हैं, जबकि डीसी जनित्र में दिक् परिवर्तक होते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, हमारे घरों में जो विद्युत सप्लाई होती है वह है, तो वह कितना वोल्ट पर और कौन सी धारा होती है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा होती है। तीसरा क्वेश्चन है, एक किलो वाट आवर होता है, एक किलो वाट आवर कितना के बराबर होता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, तीन पॉइंट छः गुने दस के पावर छः जूल के बराबर होता है। चौथा क्वेश्चन है, यदि नर्म लोहे को धारावाहिक कुंडली के गर्म में रख दिया जाए तो क्या बनता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, विद्युत चुंबक। विद्युत चुंबक बनता है। पांचवा क्वेश्चन है, विद्युत फ्यूज काम करता है, तो विद्युत फ्यूज कैसे काम करता है? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर। धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर विद्युत फ्यूज काम करता है। छठा क्वेश्चन है, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं। तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, जनित्र। विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को जनित्र कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, दिष्ट धारा। बैटरी से दिष्ट धारा प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर आठ है, विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, ऊष्मीय। ऊष्मीय प्रभाव पर विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। नौवां क्वेश्चन है, विद्युत फ्यूज बचाता है, तो विद्युत फ्यूज किस चीज़ से बचाता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, लघुपतन में बहने वाली उच्च धारा के खतरे से विद्युत फ्यूज बचाता है।
दसवां क्वेश्चन है, घरों में विद्युत से दुर्घटना किस कारण से होती है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, फ्यूज तार से। घरों में विद्युत से दुर्घटना फ्यूज तार से होती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में अंगूठा किसकी दिशा को संकेत करता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, बल का। क्वेश्चन नंबर बारह है, विद्युत मोटर परिवर्तित करता है। तो विद्युत मोटर क्या परिवर्तित करता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, एक छड़ चुंबक को दो बराबर भागों में बांटने पर चुंबकीय ध्रुव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, चुंबकीय ध्रुव अलग नहीं होते हैं, यानी कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, चुंबकीय क्षेत्र का मान ध्रुवों पर होता है। तो चुंबकीय क्षेत्र का मान ध्रुवों पर क्या होता है? तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा, महत्तम। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर तार के ऊपर तथा नीचे चुंबकीय क्षेत्र पैदा होता है, तो किस प्रकार का पैदा होता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, विपरीत प्रकार के। क्वेश्चन नंबर सोलह है, फ्लेमिंग के दाएं हस्त नियम में अंगूठा किस दिशा की ओर संकेत करता है? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, चालक की गति की दिशा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान है। तो एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान कितना होता है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, तीन पॉइंट छः गुने दस के पावर छः जूल होता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम से बाएं हाथ का मध्यमा संकेत करती है, तो किस दिशा की ओर संकेत करती है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, चालक में प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होती है? तो चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होती है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, दक्षिण ध्रुव से उत्तर ध्रुव की ओर होता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, घरों में विद्युत ऊर्जा सप्लाई होता है, तो घरों में विद्युत ऊर्जा कितना हर्ट्ज से कितना वोल्ट तक होता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, पचास हर्ट्ज से दो सौ बीस वोल्ट तक होता है।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, विद्युत जनित्र में यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो विद्युत जनित्र यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, विद्युत ऊर्जा में। क्वेश्चन नंबर बाईस है, घरेलू वायरिंग में तीन तार होते हैं, इन तारों में उदासीन तार के रंग होता है, तो उदासीन तार का रंग कैसा होता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, काला। उदासीन तार का रंग काला होता है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे के एक दूसरे के क्या करती है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, परिच्छेद नहीं करती है। दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे के परिच्छेद नहीं करती है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं चुंबक के बाहर किस दिशा में है? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, उत्तर ध्रुव से दक्षिण ध्रुव की ओर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, स्वतंत्रता पूर्वक हवा में लटकी क्षैतिज चुंबक हमेशा रहती है, तो हमेशा किस दिशा में रहती है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, उत्तर दक्षिण दिशा में। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है, तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, ए और बी दोनों, ऑर्स्टेड और टेस्ला दोनों चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक होता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने किया? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, फैराडे ने। फैराडे ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किया। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, डीसी मोटर के कुंडली के दोनों सिरों पर होते हैं, तो डीसी मोटर के कुंडली के दोनों सिरों पर क्या होता है? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, अर्धवलय। डीसी मोटर के कुंडली के दोनों सिरों पर अर्धवलय होता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, एसी मोटर के कुंडली के दोनों सिरों पर होते हैं, तो एसी मोटर के कुंडली के दोनों सिरों पर क्या होता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, पूर्ण वलय। एसी मोटर के कुंडली के दोनों सिरों पर पूर्ण वलय होता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, किसी परिनलिका के भीतर सभी बिंदुओं पर चुंबकीय क्षेत्र होता है, तो सभी बिंदुओं पर चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, समान होता है। किसी परिनलिका के भीतर सभी बिंदुओं पर चुंबकीय क्षेत्र समान होता है। यदि आप अभी तक मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किए हैं तो कर दीजिए। हम इसी तरह से सभी विषयों का नए-नए वीडियो अपलोड करते रहते हैं।